तो real analysis का एक और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लेक्चर हमने लास्ट में भी Darboux's Theorem को किया था, लेकिन वहाँ हमने सिर्फ Statement समझा था। आज हम इस Darboux's Theorem को proof को भी बहुत गौर से देखने लगे हैं, राइट। सो पहले Statement समझेंगे और फिर proof करेंगे। सो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब बटन को हिट नहीं किया तो इट्स वेरी अनफेयर, सब्सक्राइब कर दो जल्दी से। और आज का लेक्चर हम शुरू करते हैं। चलो आज उस स्लाइड को शुरू करते हैं। चलो स्लाइड मूव करें, ठीक है। सो अब शुरू करते हैं अपना Darboux's Theorem को। Darboux's Theorem से क्या कहता है? Darboux's Theorem, इसके Statement को कल भी समझा था, लेकिन आज थोड़ा रिपीट कर रही हूँ बिकॉज आज proof कराना है। थोड़ा सा रिवीजन इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो सुनो, मैं रिवीजन करते हैं। तो क्या है, हमसे क्या कहता है कि for every, for every real epsilon greater than zero there is a real delta greater than zero such that, such that, such that वाली बात, बात ही अहम है। सच दैट वाली बात यह है कि जो अपर Riemann sum है फॉर एवरी पार्टीशन, यहाँ पी लिखा हुआ है हर पार्टीशन का, वो छोटा है अपर Riemann integral में कुछ ऐड कर दो तो। सिमिलरली लोअर Riemann sum, ये एंड है, दोनों बातें वो करते हैं हमसे, यहाँ पे एंड है। तो लोअर Riemann sum है, पहले इसको ना छोटे लोअर Riemann sum को ना पहले तो मैं छोटे से लिखना चाहूंगी, एस छोटा करूंगी यहाँ पे, राइट। सो फिर वापस आते हैं, ठीक है। तो छोटू एस लोअर Riemann sum बड़ा है अगर मैं लोअर Riemann integral में कुछ निकाल दूं तो। यहाँ पे एप्सिलॉन बहुत छोटा रियल नंबर है, राइट। और ये जो पूरी कहानी है ना अपर Riemann sum और लोअर Riemann sum पे, ये दोनों बातें ये ना हर पार्टीशन पी की जो है ना वो बिलोंग करती है पी ए बी की। ए बी पर जितनी पार्टीशन है उस सब पार्टीशन पे ये बात होल्ड करती है। और यहाँ पे एक कंडीशन है विद कि जो लेंथ ऑफ पार्टीशन है ना हर पार्टीशन की वो लेस देन डेल्टा है, ठीक है। सो ये बात है। और अब इस बात को समझने की बात है, वो ये है कि सुनो, बहुत गौर से सुनो, वो ये है कि for every epsilon greater than zero, एक एप्सिलॉन है रियल नंबर उससे बड़ा, जीरो से बड़ा है, इसके लिए एक डेल्टा भी एग्जिस्ट करता है, वो भी रियल नंबर्स है, सच दैट वो इन दो कंडीशंस को सेटिस्फाई करता है। वो दोनों कंडीशन क्या है कि अगर मैं सुप्रीमम में, सॉरी इन्फीमम, ये जो हमारे पास ये है which is upper Riemann integral, ये अपर Riemann integral बेसिकली था क्या, किसी को याद है अपर Riemann integral क्या था? ये अपर Riemann integral जो था वो इन्फीमम था अपर Riemann sum का। अगेन पिछली वीडियोस में पढ़कर आया हूँ, उम्मीद है, उम्मीद है कि आप लोगों को अभी तक इतनी बात तो इसके बारे में मालूम ही होगी अपर Riemann integral. तो ये इन्फीमम था किसका, अपर Riemann sum का। अगर इस इन्फीमम में कुछ ऐड करो तो वो सेट के एलिमेंट से बड़ा हो जाता, ये अगेन इन्फिमम की प्रॉपर्टी है, यहाँ पे ये लगी है। Darboux's Theorem इन्फिमम और सुप्रीमम की प्रॉपर्टीज को यूज करके कह रहा है, कोई नई बात नहीं करता। सिमिलरली अगर ये देखो तो ये क्या है, लोअर Riemann sum. Lower Riemann sum क्या था, सुप्रीमम था लोअर Riemann integral का, राइट। तो उस सुप्रीमम में से अगर कुछ निकाल दो तो वो छोटा हो जाता है सेट के एलिमेंट से। अगेन ये बहुत, ये हर पार्टीशन का, अ, लोअर Riemann sum है और ये हर पार्टीशन का अपर Riemann sum है, राइट। तो अगर, और ये हमारे पास हर पार्टीशन का सुप्रीमम है, सुप्रीमम किसका है, अ, अपर Riemann sum, लोअर Riemann sum का, तो उसमें से कुछ निकाला तो वो छोटा हो गया। सिमिलरली हमने इसमें कुछ डाला वो बड़ा हो गया, किससे, अपर Riemann sum से। तो Darboux's Theorem बेसिकली बस यही है, ठीक है। ये सुप्रीमम और इन्फिमम की प्रॉपर्टीज को यूज करके उसने लिखा है और उसने कोई नई चीज नहीं। जो नई चीज यहाँ पे है ना वो ये है कि जो लेंथ ऑफ द पार्टीशन है ना, हर पार्टीशन की यहाँ बात हुई है, हर पार्टीशन की यहाँ पी यूज हुआ, यहाँ पे भी पी यूज हुआ, हर पार्टीशन की, उसमें वो हमेशा लेस देन डेल्टा ही होना चाहिए, ठीक है। सो अब हम पहले हम लोग ना आ, इस पूरी पार्टीशन में पहले पी, हम इसको proof इस तरह करेंगे कि मैं पी वन के लिए पहले proof करके दिखाऊंगी। मैं कहूंगी कि पी वन जो है ना वो इस बात को होल्ड, जो पहले मैं इसको proof करूंगी और ऑटोमेटिकली आप इसके लिए खुद ब खुद करोगे, राइट। सो मैं इसको जब proof करूंगी ना तो मैं कैसे कहूंगी, मैं कहूंगी कि हमारे पास पी वन है जो इस बात को proof करता है, और जो पी वन के लिए हम ये बात proof करेंगे उसके लिए हम पी वन के लिए एक डेल्टा ढूंढेंगे, क्योंकि पी वन अगर इसको सेटिस्फाई करता है तो एप्सिलॉन ऑटोमेटिकली आ रहा है। हर, हर इसने Statement में लिखा हुआ है कि हर एप्सिलॉन के लिए हमें एक डेल्टा चाहिए, हम डेल्टा को खुद चूज करेंगे और डेल्टा जो हम चूज करेंगे वो लेंथ ऑफ इंटरवल से निकलेगा। अगेन यहाँ से देखो, राइट। सो मैं पी वन के लिए सपोज करूंगी और पी टू के लिए भी हम, हम पहले कहेंगे पी वन, अ, जो है वो इस सिचुएशन को, इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता है, फिर हम इसको सेटिस्फाई कराएंगे पी टू के लिए क्योंकि पी वन पहले ही सेटिस्फाई कर रहा है और पी टू कोई और आर्बिट्रेरी पार्टीशन होगी इस ए बी की, राइट। सो अगर पी वन भी कर रहा है और कोई एक आर्बिट्रेरी, अ, पार्टीशन भी कर रहा है तो हम कहेंगे हर पार्टीशन पी इस बात को सेटिस्फाई कर रहा है। तो हम proof बेसिकली ऐसे ही करेंगे। चलो फिर स्टार्ट करते हैं, फिर proof ताकि तुम्हें ज्यादा अच्छे से समझ आए, राइट। सो proof स्टार्ट करते हैं। अब मैं यहाँ से दूसरा पेन ले लेती हूँ। चलो ठीक है, proof, proof स्टार्ट करने लगेंगे। बहुत गौर से सुनो। अब proof के लिए पहले तो पेंसिल को थोड़ा हल्का करेंगे, ये आ गया। अब proof है। अब यहाँ पे proof को स्टार्ट इस तरह करेंगे, सिंस हम ये बात जानते हैं कि जो हमारे पास अपर Riemann integral है ना, एफ एक्स डी एक्स, वो इक्वल होता है infimum of upper Riemann sum के, राइट। ठीक है, where p belongs to such that p belongs to P A B। यहाँ पे जो p है वो क्या है, एक सेकंड मैं जरा एक सेकंड ए ये लो, यहाँ सेट आना, ठीक है। जो इन्फिमम है, इन्फिमम है किसका, हर, अ, अपर Riemann sum का, राइट। सो ये बात हम, ये Definition है किसकी, अपर Riemann integral की। यहाँ तक तो कोई टेंशन वाली बात नहीं, यहाँ से समझते हो। अगर, अ, अगर हमारे पास ये P के लिए सेटिस्फाई कर रहा है तो हम सिलेक्ट कर लेते हैं। सो हम सो लेट करते हैं कि there is a partition, there is a Partition P one such that, जो पार्टीशन पी वन है वो सच दैट इस फॉर्म की, हमने एक पार्टीशन लेट की है वो कोई इस फॉर्म की है। सुनो क्या है, zeta one, zeta naught, zeta one, zeta two, zeta three, such so on till zeta n which is equal to b। और ये जो जीटा नॉट है ना, इसको मैं हटा कर यहाँ लिख लेती हूँ, जीटा नॉट को इक्वल टू ए है ना, बिकॉज अभी जानते हो क्लोज इंटरवल पर ही बन रहा है। चलो आ गया यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आएगा a is equal to zeta naught. तो ये हमारे पास मैंने एक पार्टीशन उठाई है विच इज पी वन, आगे पी वन, और जो पी वन है ना वो पार्टीशन ऑफ ए बी है, और ये इस बात को सेटिस्फाई कर रहा है किसको, वो वाली बात को जो Darboux's Theorem कहता है वो ये है कि upper Riemann sum of P one जो है वो लेस देन है अपर Riemann integral में कुछ ऐड करने से, अपर Riemann integral में। अच्छा वो बात एप्सिलॉन था तो कोई चीज एप्सिलॉन से एप्सिलॉन डालो या एप्सिलॉन बाय टू डालो, एप्सिलॉन बाय फोर डालो, कोई फर्क नहीं पड़ता। एप्सिलॉन है तो उसके कुछ भी ऐड करो, कुछ भी सब्ट्रैक्ट करो, क्योंकि बहुत छोटा है उसमें कुछ ऐड सब्ट्रैक्ट डिवाइड कुछ भी करो, टेंशन वाली कोई बात नहीं आती। तो ये हमने एप्सिलॉन बाय टू लिख लिया, राइट। सो आगे बढ़ते हैं, एप्सिलॉन के लिए हो गया। अब हमें एप्सिलॉन तो मिल गया, अब हमने ढूंढना है डेल्टा के लिए, क्योंकि हमने क्या कहा था Statement में, क्या था, हर एप्सिलॉन के लिए एक डेल्टा एग्जिस्ट करता है। तो चलो डेल्टा ढूंढते हैं। अब चूज करते हैं delta, choose delta such that, अब जो डेल्टा है ना वो हम किस तरह चूज करेंगे, हम डेल्टा को लेट कर लेते हैं कि जो डेल्टा है ना वो छोटा है minimum of, minimum of length of sub interval Z R such that. अब ये जी आर क्या है, जीटा आर क्या है, यहाँ पे गौर से देखो जीटा आर क्या है। ये जो मैंने अभी पी वन बनाया था ना वो zeta one zeta two zeta, तो यहाँ पे आर्बिट्ररी जितनी भी लेंथ ऑफ इंटरवल है ना हमारे पास, अ, पी वन इंटरवल में जो जी, हमारे पास डेल्टा हमने लिया ना यहाँ पे डेल्टा वो छोटा है सबसे मिनिमम लेंथ के से भी छोटा है। जो पी वन में पी वन जो था वो इस किस्म का था, इधर देखो इस किस्म का था, मैं यहाँ येलो लूंगी, ये देखो यहाँ पे ये था a is equal to zeta one naught और यहाँ पे हमारे पास जीटा वन सो ऑन, ये हमारे पास आ जाता है आर माइनस वन और ये जीटा आर और ये लेट करो जीटा एन। तो हमने कहा, अब सुनो कि जो आर ये हमारे पास है पी वन और इसमें ये पी वन का पार्टीशन है। तो हमने कहा जो हमारे पास एप्सिलॉन और ये सेटिस्फाई करा था Darboux's Theorem की ये वाली Statement को कि वो लेस देन है ये वाली बात को, है ना, ये एफ में कुछ ऐड करने को, इस बात को सेटिस्फाई करा था। अब हमने कहा उसके लिए हमने डेल्टा ढूंढा। अब डेल्टा उसके लिए हमने कैसे ढूंढा, हमने उसके डेल्टा ये ढूंढा कि जो डेल्टा है ना, डेल्टा इसके लिए वो डेल्टा जितनी भी यहाँ पे लेंथ है ना, ये लेंथ ऑफ इंटरवल ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, तो हमने कहा जो डेल्टा है ना वो सबसे छोटी लेंथ का भी छोटा है। तो हमारे पास डेल्टा पी वन में आने वाले जितने भी सब इंटरवल्स है ना उनमें से सबसे छोटी लेंथ से भी छोटा है।
ठीक है, पी वन में आने वाला सारे सब इंटरवल की लेंथ से छोटा है हमारा डेल्टा। ठीक है, हमने डेल्टा भी ढूंढ लिया, एप्सिलॉन ढूंढ लिया और पी वन हुआ कंप्लीट। अब हमने क्योंकि डेल्टा लिया है जो कि पी वन की सबसे छोटी सब इंटरवल की लेंथ से भी छोटा है, तो इसी डेल्टा से हम बनाएंगे अपना पी टू। देखो किस तरह बनाएंगे, हम लेट को पी वन बन गया, पी टू बनाने लगे, देखो किस तरह। अब हमने पी टू लिया, यहाँ पे ए बी की एक और मैंने पार्टीशन ली है पी वन, वो किस तरह है, वो x naught is equal to a, x one, x two, so on x n is equal to one, be partition of A B. मैंने एक और पार्टीशन ली है, पहले मैंने ए वन ली थी पार्टीशन ए और बी की, अब मैंने एक और पार्टीशन लिया विच इज पी टू, वो भी ए और बी की पार्टीशन है। लेकिन जो पी टू है ना, पी टू, इसमें ना इसकी जो लेंथ है ना, इसकी जो लेंथ ऑफ सब इंटरवल है वो लेस देन डेल्टा है। मतलब ये कि जो डेल्टा था वो छोटा था सब इंटरवल में, पी वन में आने वाले हर सब इंटरवल की लेंथ से छोटा था, और अब पी टू के अंदर आने वाले जितने भी सब इंटरवल है ना, उनकी लेंथ, उनकी लेंथ पी वन में आने वाले सबसे छोटे सब, सबसे छोटी, आ, सब इंटरवल की लेंथ से भी छोटे हैं। बात समझ आई? तो यही बुक पर लिखा हुआ है, मैं आपको पढ़ के सुनाती हूँ क्या लिखा हुआ है। लिखा हुआ है the length of the longest sub interval, the length of longest, जो सबसे लॉन्गेस्ट सब इंटरवल है ना, लेट से वो के माइनस वन ये of P one P two, P two का सबसे जो बड़ा सब इंटरवल है जिसकी लेंथ सबसे ज्यादा है वो छोटा है, ठीक है, वो छोटा है, is less than the length of, length of smallest sub interval, length of smallest sub interval, let से जिसको हम कह लेते हैं zeta r minus one zeta r, of P one. बात समझ आई? पी टू के सबसे छोटे लेंथ की भी से भी जो पी वन, पी टू का, पी टू का बात सुनो, पी टू का सबसे बड़ा सब इंटरवल है ना, सबसे बड़ा सब इंटरवल की जो लेंथ है वो छोटी है पी टू के सबसे छोटे सब इंटरवल से भी। बात तो आई होप समझ आई हो। अब देखो पी टू के अंदर आने वाले जो सब इंटरवल्स है ना, पी टू के अंदर आने वाले सब इंटरवल्स, उनकी लेंथ छोटी है पी वन के, आ, सबसे छोटे सब इंटरवल की। पी वन की जो लेंथ है ना, सबसे बड़ा सब इंटरवल, उसकी लेंथ छोटी है पी टू के सबसे छोटे सब इंटरवल की। तो इसका मतलब है कि ईच, यहाँ मैंने तो सिलेक्ट करना था दूसरा पेन, यहाँ से आ जाते हैं, यहाँ से। So each sub interval of P one, sub interval of P two contains at least at least one partition of it. इसका मतलब है हर P2 के अंदर P1 की एक पार्टीशन तो पक्का आएगी, contain one partition of P1, ठीक है। तो P1 P2 के अंदर जितने पार्टीशन आ रहे हैं उनमें से एक पार्टीशन P1 का। अच्छा मैं इसको विजुअलाइज कराती हूँ आपको, इधर देखो बहुत गौर से देखना, ये P1 है, चलो पहले तो P1 को थोड़ा सीधा बनाते हैं, ये P1 है, ठीक है। तो P1 इस फॉर्म का था, राइट, P1 इस तरह का था, zeta naught is equal to R, फिर यहाँ हमारे पास आ गया zeta one, zeta two, so on, यहाँ पे हमारे पास आते हैं zeta N is equal to B तक। अब लेट कर लो, इधर देखो, अच्छा ठीक है मैंने पेन लेना था, यहाँ से आ गया, यहाँ से ऑरेंज लेता। अब P2 ये है, मैं P2 को कंजस्टेड बनाऊंगी, छोटा सा बनाऊंगी। ये देखो x naught is equal to A, यहाँ पे x one, x two, x three, x four, x one, ये हमारे पास Z N, X N is equal to B, मेरे पास P2 है। अब वो कह रहे हैं कि जो P2 है ना, हर जो सब इंटरवल है ना P2 के अंदर, P2 के अंदर आने वाला हर सब इंटरवल, P2 के अंदर आने वाला हर सब इंटरवल में एक पार्टीशन P1 की भी होगी, राइट। देखो ये दोनों, अच्छा बिकॉज ऐसा क्यों है, बिकॉज ये दोनों पार्टीशन ए बी ही की है। अब ए बी की ही पार्टीशन है, देखो तो यकीनन ये इसके अंदर ये भी आ रहा होगा, क्योंकि ए बी के अंदर इन दोनों कुछ ना कुछ पॉइंट्स कॉमन जरूर आ रहे होंगे। बात समझ आई? चलो अभी आगे मूव करते हैं, आगे proof को करने की कोशिश करते हैं। अब आगे मूव करते हैं, आगे proof करते हैं। ओके, सो इधर देखो अब कैसे होगा। तो P1 भी बन गया, P2 भी बन गया। अब लेट करते हैं, तीसरी पार्टीशन लेते हैं, let P is equal to P1 union P2। अब P1 union P जो है वो एक ऐसी पार्टीशन है जो P1 और यूनियन P2 से बनी है। और अब a sub interval, a sub interval of A B, अब ए बी का एक सब इंटरवल है जो कि ऑफ पी, पी के अंदर एक सब इंटरवल है हमारे पास ए और बी का, अ, जो कि सेम है। अब ए, ए, पी के अंदर एक ऐसा सब इंटरवल आ रहा है ए और बी का जो कि आइडेंटिकल है, इज आइडेंटिकल टू, आइडेंटिकल का मतलब होता है जो सेम है, आइडेंटिकल ऑफ एक्स के माइनस वन और एक्स के ऑफ पी टू। अब यकीन करो, इधर देखो, गौर से देखो, इधर देखो, मैं एक चीज दिखाना चाहती हूँ आपको, देखना, इधर देखो। हाँ, अब उन्होंने कहा पी वन क्या है, पी वन यूनियन है, पी वन, अ, पी क्या है, पी वन और पी टू का यूनियन है, मतलब वो सारे जो हमने पॉइंट्स भी ड्रॉ किए थे ना, जीटा वन, जीटा टू और एक्स वन, एक्स टू, सब कुछ वो इस पी के अंदर है। अब पी कुछ इस किस्म का बनेगा, मैं आपको पी बनाकर दिखाती हूँ रेड से, ये पी वन कुछ ऐसा है। अच्छा मैंने वो लिया, वेनिशिंग पेन लिया हुआ, सॉरी, आज वो रियल पेन आ गया।
देखो पी वन इस तरह का, देखो वी वन ऐसे आएगा, ये देखो अगर यहाँ पे एक्स एन है तो यहाँ साथ ही जीटा एन होगा, ठीक है, और एक्स एन नहीं लेना था, एक्स नॉट लेना था, एक्स नॉट लेना था। तो देखो इधर एक्स नॉट है तो जीटा नॉट आगे भी सो ऑन। ये देखो यहाँ पे अगर एक्स के माइनस वन है तो जीटा के माइनस वन होगा, राइट। तो ये देखो पॉइंट्स मिक्स हो गए हैं, राइट, समझ आई। अब ये किस तरह का बनेगा, चलो ठीक है, आई होप कि समझ आई हो। अब इस किस्म का बना है। अब उसने कहा है कि क्योंकि अब P B, P one B, P two B, ये सारे किसकी पार्टीशन है, ए और बी की। तो अब उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने ये कहा है कि, कि एक ऐसी पार्टीशन है, एक ऐसी पार्टीशन है ए और बी की जो पी में भी है और पी टू में भी है, मतलब आइडेंटिकल है, पी वन में भी है और पी टू में भी है, वो है ये वाली पार्टीशन एक्स के माइनस वन और एक्स के, ये वाली पार्टीशन दोनों में है, ठीक है। तो आगे बात लिखते हैं, शुरू करते हैं। तो आगे यहाँ पे हम राइट से लिख रहे थे, चलो ठीक है राइट से लिखते हैं। आगे क्या है, अच्छा ठीक है, of P two, if P two has no point, अगर पी टू के अंदर कोई पॉइंट ना हो, हैज नो पॉइंट्स लिखना था यहाँ पे, has no points of P one, और अगर पी वन के अंदर कोई, पी टू के अंदर कोई पॉइंट ना हो पी वन का, लेकिन और यह वाला कंडीशन आ गया, अगर वन पॉइंट हो, one point of one point आना था, पॉइंट आना था, ठीक है, या फिर one point of P one is in P two, या फिर अगर पी वन का एक ही पॉइंट हो पी टू में, तो वो पॉइंट जो पी वन का पी टू में है, अगेन सुनो गौर से सुनना, वेनिशिंग पेन लेंगे यहाँ से, हाँ, तो पी टू का एक पॉइंट जो पी वन के अंदर है ना, वो इस जो कि इस सब इंटरवल में, जो कि सब इंटरवल पी में भी है और पी टू में है, वो P, अगर पी वन का कोई ना कोई पॉइंट पी टू में है ना, तो वो यकीनन कोइंसाइड करेगा एंड पॉइंट्स में। वो पॉइंट जो ना जीटा, वो यकीनन जीटा आर कह लेते हैं, चलो जीटा आर ले लेते हैं, जीटा आर जो है ना वो यकीनन एंड पॉइंट्स पे आ रहा होगा, क्योंकि इस इंटरवल की, ठीक है, वो बीच में नहीं आएगा, एंड पॉइंट्स पे आएगा, जब बीच में आएगा वो नेक्स्ट कंडीशन है, ठीक है, थस, ठीक है। सो हाँ, सो अब पॉइंट ले लेते हैं, let a point, let a point, sir मैंने वेनिशिंग पेन लिया हुआ है, ओके मैं, मैं भी कहूँ, let a point, let a point zeta r coincide with the, coincide with the end points of this interval of this राइट, वो इसके एंड पॉइंट से टकराएगा, राइट। सो अब आगे देखो कितना, सो अब हम लेट करने लगे हैं दूसरी बात के इन सच अ केस, इस केस में इन सच अ केस क्या होगा, होगा ये कि जो, अ, अपर सम है पी का एंड पी टू का, पी टू का और पी वन, अ, पी टू का और पी का अपर Riemann sum सेम होगा, हैव आइडेंटिकल टर्म्स, उन दोनों के पास सेम टर्म्स होंगे। अगर उन दोनों के पास सेम हैव आइडेंटिकल टर्म्स, ठीक है, और देयर डिफरेंस इन दोनों का जो अपर Riemann sum का डिफरेंस है ना पी का और द डिफरेंस ऑफ, और इन दोनों के अपर Riemann sums का जो डिफरेंस है ना, difference of upper Riemann sum of P and P two, ठीक है, कंसिस्ट ऑफ द टर्म्स उन उनके कंसिस्ट ऑफ द, इनको आइडेंटिकल टर्म्स होगी, तो इसका मतलब अगर दोनों इनके पास सेम टर्म्स है तो इट मींस कि उसके पास टर्म्स होंगी इसकी एक्स के माइनस वन और एक्स के, क्यों? क्योंकि ये वो सब इंटरवल जो इन दोनों में है, राइट। और कंसिस्ट ऑफ पार्टीशन, इन दोनों में एक पार्टीशन पॉइंट भी होगा, consist of partition point, partition point zeta R of P one, और इसमें पी वन का एक जो, अ, ना हमारे पास पार्टीशन पॉइंट भी आएगा। और अब देखो किस तरह बनेगा, अब ये गौर से देखो, बहुत बुरा बना है, सीधा बनाने की कोशिश करते हैं, ये देखो इधर आ जाओ। अब ये देखो हमारे पास ये है, लेट से हमने जूम इन किया हुआ है, हमारे पास ये एक्स के माइनस वन है और ये एक्स के है, ये बस ये सब इंटरवल है, ये लिया हुआ है, तो इनके दरमियान ना जीटा आर आएगा, पार्टीशन पॉइंट है ये जीटा आर, ठीक है, ये जीटा आर आ गया। और बहुत गौर से देखो, बहुत गौर से देखो, पार्टीशन है तो इसमें में दो इंटरवल्स बन गए, एक ये वाला इंटरवल बना और एक ये वाला इंटरवल बना, तो एक सब इंटरवल ये बन गया और एक सब इंटरवल ये बन गया, राइट। सब गौर से देखो एक बात, ध्यान देखो, एक ये है और एक ये है और एक ये है। तो याद रखो इस सब इंटरवल का जो कि एक्स के माइनस वन से लेकर जीटा आर तक है, इस सब इंटरवल का जो मैक्सिमम वैल्यू है ना, जो इसका सुप्रीमम है, वो एम डैश के होगा, राइट। सो एक सब इंटरवल दूसरे वाला है जो कि जीटा आर और से लेकर एक्स के तक है, इसका सब, इसका जो हमारे पास, अ, सुप्रीमम है ना, वो एम डबल डैश के आएगा, ठीक है। और जो पूरा सब इंटरवल है ना, पार्टीशन से लेकर, मैं इसको किससे ड्रॉ करूं, आई गेस रेड से करती हूँ, उसके लिए हम कैसे ड्रॉ करेंगे, ये देखो ऐसे, तो एक सब इंटरवल ये पूरा भी है, राइट, एक सब इंटरवल हमारे पास ये पूरा भी है, एक सेकंड को, एक सेकंड, एक सब इंटरवल ये पूरा भी है, ये वाला। इस पूरे सब इंटरवल का जो मैक्सिमम है एक्स के माइनस वन से लेकर एक्स के तक, इसका जो मैक्सिमम है ना उसको मैं ऑरेंज से लिखूंगी एम के, राइट। तो ये एम डैश के इस सब इंटरवल की बात हो रही है, मैं जरा कलर चेंज करती हूँ, इस सब इंटरवल की बात हो रही है, और जो एम डैश के है आ, इसका सुप्रीमम, और इस सब इंटरवल का जो है मैक्सिमम हमारे पास एम डबल डैश के है, और जो पूरा सब इंटरवल इसका ये। और ये देखो हम जो पूरे सब इंटरवल की बात करें, ये सब कुछ हो तो ए और बी के अंदर ही रहा है ना, ए और बी, तो ये पूरे सब इंटरवल हमारे पास जो पूरा इंटरवल है ना ए और बी, इसका मैक्सिमम एम है, ठीक है। तो अब लिखते हैं भी बातों को, हम बहुत अहम बातें लिखते हैं और जो लिखकर दिखाती हूँ ऊपर तो व्हाइट से लिखेंगे, वो ये है कि M K is equal to the supremum of function F K, F of X such that जो कि है हमारे पास एक्स के माइनस वन से लेकर एक्स के तक, ठीक है, एक्स के तक, बात समझ आएगी। और एम डैश के जो है वो सुप्रीमम है हमारे पास एफ ऑफ एक्स का such that x के माइनस वन से लेकर जीटा आर तक, ठीक है। और M double dash K is the supremum of F of X such that जो कि हमारे पास है जीटा आर से लेकर एक्स के तक, और जो हमारे पास एम है ना वो सुप्रीमम है पूरे के पूरे इंटरवल का F of X such that which is a is less than x is equal to. I hope कि तुम्हें अच्छी तरह इस बात की समझ आ गई हो, राइट। सो अब आगे प्रूफ करते हैं, आगे यहाँ से बात हमने डिफरेंस निकालना था, डिफरेंस निकालना था किसका, अपर Riemann sum ऑफ पी का minus upper Riemann sum of P two का, ठीक है। अब ये जो था ये इक्वल किसका अपर, ठीक है, upper Riemann sum of P, P के ऐसे लिखोगे, ये इस तरह लिखोगे, विच इज इक्वल टू, अच्छा यहाँ पे जो जीटा आर है वो बिलोंग करता है हमारे पास एक्स के माइनस वन, या माइनस वन थोड़ा अच्छा लिखने की कोशिश करेंगे, एक्स के माइनस वन और एक्स के से, और ये हमारे पास अच्छा ये अपर मान पी का है तो यहाँ पे आएगा पी के, और पूरे पी के, अच्छा पी का है तो यहाँ पे आएगा हमारे पास एक्स के माइनस एक्स के माइनस वन। मैंने लेंथ ऑफ द इंटरवल लिखी है, एम के लेंथ, जो लास्ट वीडियो थोड़ा सा पीछे करके जाके देखो वीडियो, थोड़ा सा एक मिनट पांच सेकंड पीछे करो, तो ये length of the sub interval लिखी है पूरे एम के की, राइट। सो अब इसमें से माइनस करना है, तो सब इंटरवल पी टू में हमारे पास पॉइंट था, सब इंटरवल पी टू में हमारे पास पॉइंट था ये वाला एक्स के माइनस वन, और यहाँ पे जीटा आर था, जीटा आर, और यहाँ हमारे पास एक्स के था। यही था ना कहानी, राज वापस।
ठीक है, अब देखते हैं दोबारा। तो माइनस हमारे पास आता था, माइनस आएगा एम डैश के, और एम डैश के सब इंटरवल की क्या लेंथ थी, जीटा आर माइनस एक्स का एक्स के माइनस वन। आई होप कि समझ आ रही है मैं किस तरह लिख रही हूँ, राइट। तो माइनस करेंगे एम डबल डैश के, और इसकी लेंथ किस तरह लिखोगे, इसकी लेंथ आएगी हमारे पास, अच्छा ठीक है, एम डैश के की लेंथ थी, मैं माइनस यहाँ पे के आना, सॉरी रियली सॉरी, यहाँ के आना, के आना, के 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 आना, यहाँ इसकी लेंथ किस तरह लिखोगे, अब एम डबल डैश की वो है एक्स के minus one minus zeta R, लिख लिया, लिख लिया। अब लेंथ, अब देखो, अब यहाँ पे एक काम करने लगे हैं, मैं देखो बहुत गौर से देखो, ये एज इट इज आ गया, ये देखो अब मैं इसको खोलती हूँ, एक्स के माइनस एम के एक्स के माइनस वन, यहाँ पे एम डैश के जीटा आर प्लस एम डैश के जीटा एक्स आर आया एग्जैक्टली, और minus M double dash के एक्स के minus one minus M double dash के माइनस जीटा आर। अब इसमें मैं ऐड करने लगी हूँ और सब्ट्रैक्ट मैं ऐड करती हूँ एम के जीटा आर और माइनस करती हूँ एम के जीटा आर। और जो मैंने ऐड और सब्ट्रैक्ट किया मैं इसको कैसे लिखूंगी, अब ये देखो इसको इस तरह लिखूंगी, इस तरह लिखूंगी which is equal to M के माइनस एम डैश के, और इसकी एम के माइनस एम डैश के में क्या लेंथ आएगी, गौर से देखो आएगी zeta R minus M के माइनस वन प्लस, प्लस यहाँ पे इसको भी ऐसे करके ब्रैकेट में डाल लेते हैं, प्लस एम के माइनस एम डबल डैश के। अब डबल डैश आया तो इसकी लेंथ कैसे लिखोगे, इसकी लेंथ बनेगी हमारे पास एक्स के माइनस जीटा आर। हो गया वहां क्लियर, राइट। सो ये पूरे, ये देखो अब ये जो इंटर, ये दोनों जो लेंथ है ये सब कुछ आ रहा है हमारे पास, आ, ये सबकी जो लेंथ है ना, ये सब इंटरवल की लेंथ है और ये सुप्रीमम है, और हमारे पास आ रहा है P x P, sorry S P two का, ये यकीनन लेस देन होगा टू एम, समीशन डाल लो एक्स के माइनस टू एक्स के माइनस वन के। ये कैसे लिखा, टू एम क्या है, ये पूरे के पूरे अगर याद हो तो मैंने बताया था ये ए और बी का सुप्रीमम है, तो ये यकीनन ये, ये, ये इसके अंदर आने वाला हमारे पास एक्स के माइनस वन और एक्स के था, तो ये यकीनन छोटा होगा, यकीनन ये, ये छोटा होगा इसके, बात समझ आई, बड़ा है, ये लोग बीच में छोटे, और साथ में लेंथ तो सब इंटरवल है, तो इसकी लेंथ ऑफ सब इंटरवल बड़ी है, इसकी छोटी है। मैं अगर कोई और कलर यूज करूँ, हाँ, तो ये सब इंटरवल्स की लेंथ बड़ी है, ये छोटी है। बात समझ आई किस तरह हमने ये किया, तो ये ट्वाइस टू से मल्टीप्लाई किया हमने साथ में, राइट, ट्वाइस होगी उसके। अच्छा ठीक है, वापस व्हाइट ले लेते हैं, आ जाओ, ठीक है। तो ये आ गया, आ गया, राइट। इफ, और आगे हम एक बात लिखने लगे हैं, इफ the number of points, हमने जीटा आर एक लिए, if number of, number of point, number of point लिखना था यहाँ पे, एक second, if number of points, if the number of points, points of zeta r is n naught, अब इतना लेट करो, जितने जीटा आ रहा है ना वो एन नॉट है, तो क्या होगा, देखो क्या होगा कि रे याद रखना, तो क्या था एस पी वो माइनस एस पी टू अपने मान से पी माइनस एफ एस मान, ठीक, ये लेस देन था टू एम, और यहाँ पे अब आ जाएगी एक बात एन नॉट माइनस वन और साथ थीटा, राइट। ये हमने इसको खोल कर देखा, एक सेकंड को मैं अगर मनीषिंग पेन लूं तो ये इसकी जगह ये लिखा है, ये देखो एन नॉट माइनस वन, यहाँ पे हमारे पास एन नॉट पॉइंट था और minus one as it is आया और प्लस थ्री, राइट। चलो अब आगे लिखेंगे, किस तरह लिखेंगे, आ जाओ आगे करते हैं। अगर आपको अभी भी कुछ बात समझ ना आए, कोई क्वेश्चन है तो व्हाट्सएप पे पूछो या फिर कमेंट बॉक्स में पूछो, आपके हर क्वेश्चन का आंसर करने को हम तैयार हैं, राइट। तो अब इस तरह करते हैं कि जो था पी, यहाँ माइनस था, वहां एक प्लस कर लेते हैं एस पी टू को, और साथ में था two M N naught minus plus minus one था, sorry minus one minus one minus one और साथ थीटा था। और यहाँ पे एक बात बहुत थी कि जो थीटा है ना वो लेस देन है डेल्टा के, ये जो थीटा है ना यहाँ पर वो लेंथ ऑफ सब इंटरवल से जो, जो हमारे पास सब यहाँ पे पी, इन दोनों के अंदर जो हमारे पास पी के अंदर जो हमारे पास लेंथ ऑफ, पार्टीशन है वो लेस देन, थीटा है। वहां हमने डेल्टा यूज किया था, यहाँ थीटा यूज करें, ठीक है। और याद रखना अब पी टू जो है वो यकीनन छोटी होगी पी से, पी वन से, है ना, ये बात तो तुम जानते हो। और यहाँ पे एज इट इज आएगा माइनस वन टी, ये इससे छोटा है, यकीन करो, इधर देखो, इधर देखो वाइट ये जो है ये इससे छोटा है और ये पूरी की जो पूरी है वो इससे छोटी है, बिकॉज पी एस टू जो है वो यकीन करो छोटी है पी एस पी की। क्यों? क्योंकि पी वन पहले पार्टीशन ली हमने ए और बी की, फिर हमने पी वन से ही के अंदर ही और पॉइंट्स डाले और पी टू बनी, और पी टू और पी वन को मिला के ही पी बनाया, तो पी टू सबसे छोटी है पी वन से भी और पी टू से भी। बात समझ आई? आई होप क्या आई, राइट। फिनिशिंग पेन को खत्म करेंगे और आगे लिखेंगे। और ये पी टू के पी वन के बारे में तो हम ये बात जानते ही सर, ये, ये जो है ये छोटा है किससे, इससे, पहली बात जो हम लेकर चले थे, प्लस epsilon by two plus two M N naught minus one theta आगे। अब आ जाओ, अब लेंथ ऑफ सब इंटरवल को फाइंड करना है। हमें एप्सिलॉन मिल गया यहाँ पे, गौर से देखो एप्सिलॉन हमें यहाँ से मिल गया। अब हमने ढूंढना है थीटा को जो कि लेस देन था लेंथ ऑफ एप्सिलॉन के, राइट। तो अब थीटा को ढूंढते हैं, हमें एप्सिलॉन मिल गया। तो एप्सिलॉन को थीटा को किस तरह निकालेंगे, थीटा ऐसे निकलेगा कि हम ले लिखेंगे कि if if epsilon greater than zero is given then मैं epsilon greater than given है तो देखो किस तरह करेंगे, इसको ले लेते हैं यहाँ से एप्सिलॉन बाय टू और एप्सिलॉन बाय टू आ गए यहाँ पर, आ, एक second, epsilon by two, okay, epsilon by two plus two M, इधर देखो किस तरह लिखेंगे टू एम। सो अब थीटा किस तरह निकलेगा, ये देखो ऐसे निकलेगा कि two M N not minus one theta जो है वो less than epsilon by two है, और ये जाके टू मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना। तो देखो ये जाके ये, ये पूरी क्वांटिटी जो है ना, इधर देखो वेनिशिंग पेन ले लेते हैं यहाँ से, हाँ ये पूरी क्वांटिटी को इससे जाके मल्टीप्लाई करा देंगे तो क्या बनेगा, देखो किस तरह बनेगा, देखो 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 ये ऐसे बनेगा कि थीटा जो है वो लेस देन हो जाएगा epsilon by four, capital M N not minus one. ये तो ये थीटा की वैल्यू भी आ गई, थीटा लेस देन हो गया एप्सिलॉन के, यही प्रूफ करना था और हमने इस तरीके से प्रूफ कर दिया है कि हमारे पास जो ये पी टू है, इधर देखो, इधर देखो पी टू ये हमारे पास लेस देन है प्लस एप्सिलॉन, राइट। और वेयर जो हमारे पास P two is arbitrary partition, partition of P A B, so provided with जो इसकी लेंथ क्या निकली है पी टू की, वो निकली है less than delta theta. So similarly हम ये बात प्रूफ कर सकते हैं फॉर इसके लिए भी, या अगर अच्छा ठीक है यहाँ पे आ जाओ, आगे लिख लेना, नेक्स्ट पेज पे लिखा जा रहा है वो इसके लोअर Riemann sum के लिए पी टू का, पी टू का जो लोअर पी का, सॉरी पी से हमने पी वन के लिए जिस तरह किया पी टू के लिए ऐसे करेंगे, ये ग्रेटर देन होता है, कुछ निकालना है एक सेकंड, बहुत ही बुरा लिखा गया है, दोबारा लिखता है ए आना यहाँ पे भी। सो दैट इज ऑल। अगर आपको कुछ सीखने का मौका मिला हो तो सब्सक्राइब बटन को हिट कीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।